तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPTET varg 3 परीक्षा 2024 गणित पेडागॉजी। जैसा कि आपको पता है आपके मैथ सब्जेक्ट में 30 प्रश्न आते हैं, जिनमें लगभग 10 से 12 प्रश्न आपकी गणित पेडागॉजी के आते हैं। तो ये गणित पेडागॉजी के हम 101 प्रश्न यहाँ पर कराने वाले हैं। इससे पहले एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं, ये इसकी सेकेंड वीडियो है। इन्हीं 101 प्रश्नों में से आपके गणित पेडागॉजी के प्रश्न आराम से आ जाएंगे, तो आप उनको आराम से कवर कर लेंगे। ठीक है, बस इतना ही कर लो, यही काफ़ी रहेगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेट नंबर 14 लेकर के आ गए हैं। इससे पहले 13 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, जिसमें आपकी EVS की वीडियो है, CDP की वीडियो है और आपकी गणित पेडागॉजी की वीडियो है। तो नीचे आपको जो है चैनल के अंदर एक प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएगी जो है MPTET free classes, उसमें जाकर के देखेंगे तो ये सारी वीडियो एक ही प्लेलिस्ट में जा रही हैं, नंबर बाय नंबर आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। और आपको पता है गणित पेडागॉजी के प्रश्न सीधे फैक्ट वाले प्रश्न होते हैं, तो वन लाइनर के तौर पर हम इनको कवर करने वाले हैं। आज आपका ये गणित पेडागॉजी का लास्ट वीडियो होने वाला है। देखिए आज का पहला प्रश्न देख लेते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर 52 है। इससे पहले 51 प्रश्न हम ऑलरेडी पहले वाली वीडियो में करा चुके हैं, उसकी लिंक आपको यहीं पर मिल जाएगी। जैसे ही वीडियो खत्म होगा यहीं पर आपको वो पहली वीडियो दिख जाएगी, इस पर क्लिक करके आप आराम से देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इस पर क्लिक करके आप सारी वीडियो देख सकते हैं। देखिए प्रश्न नंबर 52 है, गणित के मानसिक सिद्धांत के जन्मदाता कौन माने जाते हैं, किसके द्वारा मानसिक सिद्धांत दिया गया था? सही आंसर प्लेटो हो जाएगा। प्लेटो जी के द्वारा गणित का मानसिक सिद्धांत दिया गया था। प्रश्न नंबर 13 देखिए, प्राथमिक कक्षाओं में गिनती सिखाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है कक्षा 1 से 5 तक गिनती सिखाने के लिए? तो अबेकस एक यंत्र होता है जिसका प्रयोग किया जाता है, इस तरह से रहता है और इसमें गुड़िया डली हुई होती है, तो गिनती सिखाने के लिए इनका यूज किया जाता है अबेकस का प्राथमिक कक्षाओं में। अगला प्रश्न है, उपलब्धि परीक्षण और नैदानिक परीक्षण में क्या अंतर होता है? तो इन उपलब्धि परीक्षण और नैदानिक परीक्षण में केवल उद्देश्य का अंतर होता है। ऑप्शन में आपको उद्देश्य मिलेगा, तो उद्देश्य का अंतर इन दोनों में होता है। प्रश्न नंबर 55 देखिए, मनुष्य के जीवन की गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक उपयोग कहाँ पर होता है? तो सामाजिक और आर्थिक जो गतिविधियां होती हैं वहाँ पर गणित का सर्वाधिक उपयोग होता है। आर्थिक गतिविधि का मतलब है आप अगर सब्जी खरीदने जा रहे हैं और आपने 100 रुपये का नोट दिया, 70 रुपये की सब्जी आई, तो कितना वापस करेंगे? 30 रुपये। तो ये आर्थिक गतिविधियाँ हो गई, सामाजिक गतिविधियाँ हो गई, इनमें गणित का यूज किया जाता है। गणित पेडागॉजी में ही वन लाइनर लेकर के चल रहे हैं। बाकी आपकी जो EVS की वीडियो है, जो CDP की वीडियो है, उसमें 4 ऑप्शन देकर के हम जो है प्रश्नों को सॉल्व कराते हैं और हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी भी देते हैं। आप लोग वो वीडियो जरूर देखिएगा EVS की और CDP की।
अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 56 है, सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री कौन सी होती है? सही आंसर हो जाएगा जो प्रत्यक्ष अनुभव करके बच्चे सीखते हैं वह सबसे प्रभावशाली गतिविधि होती है। तो प्रत्यक्ष अनुभव इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रत्यक्ष अनुभव का मतलब है जैसे कि उनको 2 और 2 बराबर 4 होता है ये सिखाना है, तो पहले उनको 2 आम दीजिए, उसके बाद में फिर से 2 आम दीजिए, फिर उनसे बोलिए ये 1 आम, ये 2 आम, फिर ये 3 आम, ये 4 आम, टोटल कितने आम हो गए? 4 आम हो गए। तो वो चीज़ें उनको दिखाई दे रही हैं, स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही हैं। तो प्रत्यक्ष अनुभव के द्वारा सबसे अच्छे से बच्चे सीखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम 5 अभाज्य संख्याओं का योग क्या होता है? सही आंसर 28 है। अब इसके लिए आपको अभाज्य संख्याओं का पता होना चाहिए, कौन सी संख्या अभाज्य है, कौन सी भाज्य है। तो वे संख्याएं जो केवल स्वयं से कटती हैं, किसी अन्य संख्या से नहीं कटती हैं, किसी अन्य संख्या का उनमें भाग्य नहीं जाता है, वो आपकी अभाज्य संख्या कहलाती हैं। सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 होती है, यह भी प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो 2, 3, 5, 7, 11 इनको ऐड करके देखिए, पांचों संख्याओं को ऐड करने के बाद में 28 आता है और 28 ही हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए प्रश्न नंबर 58, गणित किसका विज्ञान है? तो आप जानते हैं गणित जो है वो गणनाओं का विज्ञान होता है, काउंटिंग का विज्ञान होता है। गणित सारी चीज़ें काउंटिंग पर डिपेंड करती हैं गणित शास्त्र के अंदर। अगला प्रश्न नंबर 59 है, अंकगणित शिक्षण का उद्देश्य क्या है? तो अंकगणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य दैनिक जीवन के कार्यों के लिए होता है। जैसा कि आप कहीं दुकान पर जा रहे हैं, सब्जी ले रहे हैं और कोई अन्य सामान ले रहे हैं, तो वहाँ पर दैनिक जीवन में अंकगणित का सबसे ज़्यादा यूज होता है। गुणा भाग जोड़ घटाव का यूज सबसे ज़्यादा दैनिक जीवन में अंकगणित का होता है। प्रश्न नंबर 60 देखिए, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों तक शेयर भी कर देना मेरे भाई। गणित की उन्नति एवं वृद्धि देश की संपन्नता से संबंधित है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा यह कहा गया था कि गणित की उन्नति एवं वृद्धि, गणित में जितनी उन्नति करेंगे, जितनी वृद्धि करेंगे, जितनी गणनाओं को यहाँ पर जो गणितीय वैज्ञानिक होते हैं जितना ज़्यादा उनका संवर्धन करेंगे उतना ज़्यादा देश के लिए अच्छा रहेगा। ये नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा कहा गया था। प्रश्न नंबर 61 देखिए, उच्च कक्षाओं में गणित की कौन सी शिक्षण विधि होनी चाहिए? जो आपकी 9, 10, 11, 12 होती है क्लासेस होती है, इनमें गणित की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? तो वो आपकी निगमन विधि होती है। उच्च कक्षाओं के लिए गणित की सबसे अच्छी विधि निगमन होती है और प्राथमिक कक्षाओं के लिए आगमन विधि होती है। 62 देखिए, बहुत सारी गणित जानने के बजाय यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीकरण कैसे किया जाए। यह वक्तव्य किसके द्वारा कहा गया था? तो डेविड व्हीलर के द्वारा कहा गया था कि बहुत सारी गणित जानना आपके लिए आवश्यक नहीं है, आपके लिए जरूरी यह है कि कोई समस्या आपके सामने आ गई है तो आप इसको कैसे गणितीकरण के माध्यम से सॉल्व कर सकें, यह डेविड व्हीलर के द्वारा कहा गया था। क्वेश्चन नंबर 63 देखिए, NCF 2005 के अनुसार गणित पाठ चर्चा कैसी होनी चाहिए? तो NCF 2005 में कहा गया है कि जो गणित पाठ चर्चा है वो महत्वाकांक्षी और सुसंगत होनी चाहिए, एक क्रम में होनी चाहिए, बच्चों को समझ में आना चाहिए, बच्चे जाने कि आखिर हमें गणित क्यों पढ़ाया जा रहा है। तो महत्वाकांक्षी होनी चाहिए और सुसंगत होनी चाहिए।
प्रश्न नंबर 64 देखिए, गणितीय भाषा का क्या अर्थ होता है? तो विचारों को संप्रेषित करना और पारंपरिक प्रतीकों का उपयोग करना, ये गणितीय भाषा का उद्देश्य होता है। अपने विचारों को सामने वाले तक पहुंचाना और प्लस माइनस गुणा भाग ये क्या होता है, ये प्रतीक कौन कौन से होते हैं, इक्वल टू का मतलब क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। यह गणित भाषा का मुख्य उद्देश्य होता है। प्रश्न नंबर 65 देखिए, टेनग्राम का उपयोग टीएलएम के रूप में किस गणित में होता है? तो टीएलएम का अर्थ होता है कि शिक्षण सामग्री जिसकी मदद से आप गणित को पढ़ाते हैं, जैसे कि आपका जियो बोर्ड हो गया, जियो कार्ड हो गया, अबेकस हो गया, कैलेंडर हो गया, ये सारी चीज़ें जिसकी मदद से आप शिक्षा देते हैं बच्चों को, वो आपकी टीएलएम के अंदर आती हैं। तो टीएलएम में टेनग्राम का उपयोग क्यों किया जाता है? तो ज्यामितीय गतिविधियों को बताने के लिए, जियोमेट्री को पढ़ाने के लिए टेनग्राम का यूज किया जाता है। अगला देखिए प्रश्न नंबर 66, उपचारात्मक शिक्षण की सर्वाधिक सफलता किस पर निर्भर करती है? तो उपचारात्मक का अर्थ है कोई समस्या आपके सामने आ रही है तो पहले आप समस्या के कारण की पहचान कीजिए कि क्या रीजन है, ये समस्या क्यों हुई है। तो सबसे महत्वपूर्ण है समस्या के कारण की सही पहचान पर निर्भर करती है उपचारात्मक शिक्षण की सफलता। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 67, आगमन विधि किसके लिए उपयुक्त है? किसके लिए आगमन विधि का यूज किया जाता है? तो सूत्र स्थापना के लिए आगमन विधि का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न नंबर 68, गणित में गणनीय कौशल को कैसे बढ़ाया जा सकता है? काउंटिंग की जो आपकी कौशल है कैसे बढ़ा सकते हैं? कक्षा में व्यवहारिक गतिविधियों का संचालन करके। व्यवहारिक गतिविधियों का अर्थ है जैसे कि पहले लोग चोर सिपाही राजा मंत्री खेलते थे तो अंक दिए जाते थे कि भाई चोर को 00 मिलेंगे, मंत्री को 500 मिलेंगे, राजा को 1000 मिलेंगे, सिपाही को 200 मिलेंगे। इनको काउंटिंग मतलब कि आप खेल खेल में गणित को सीखें, यह कार्य जो है गणनीय कौशल को बढ़ाता है और आसानी से बच्चे व्यवहारिक गतिविधियों के माध्यम से इसको संचालन कर सकते हैं। प्रश्न नंबर 69 देखिए, प्राथमिक स्तर पर अंक गणित बढ़ाने की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? अंक गणित पढ़ाने की, पढ़ाना यहाँ बढ़ाना नहीं होगा, पढ़ाना होगा। अंक गणित पढ़ाने की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी होती है प्राथमिक स्तर पर, यानी 1 से 5 में? तो ये आपकी खेल विधि होती है, खेलने का तरीका, जैसा अभी हमने आपको बताया राजा मंत्री चोर सिपाही के द्वारा काउंटिंग द्वारा कंपटीशन करवा दीजिए, कौन जल्दी जल्दी काउंटिंग करेगा, फिर बोलिए 2 + 3 कितना होता है, बताइए, कौन बताएगा, हाथ ऊपर कीजिए, वो बताएगा मैं 5 होता है। मतलब बच्चों में खेल विधि के माध्यम से गणित को अगर आप पढ़ाएंगे तो वे आसानी से सीख लेंगे। सबसे उपयुक्त विधि खेल विधि होती है। प्रश्न नंबर 70 देखिए, गणितीय ज्ञान का प्रमुख रूप से उपयोग किस विषय में होता है? तो गणितीय ज्ञान का उपयोग विज्ञान विषय में होता है। साइंस के जो भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया, साइंस कहीं भी यूज होगा तो गणित की आवश्यकता साइंस में जरूर पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर मतलब आपका ये इसका आंसर सीधे सीधे साइंस यानी विज्ञान हो जाएगा।
71 देखिए, इकाई उपागम किस गणितज्ञ से संबंधित है? इकाई उपागम किसके द्वारा दिया गया था? तो मॉरिसन के द्वारा इकाई उपागम की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, ये सीधे फैक्ट वाले प्रश्न है, आपको याद होने चाहिए। अगला प्रश्न है 72 नंबर, देखिए, जो छात्र गणित नहीं समझते हैं वह पाठशाला में प्रवेश नहीं पा सकते हैं, ये किसके द्वारा कहा गया था? ये किसका कथन है? तो प्लेटो महोदय के द्वारा कहा गया था कि ऐसे छात्र जो गणित बिल्कुल नहीं समझते हैं उनको पाठशाला में आने का कोई अधिकार नहीं है। तो प्लेटो महोदय के द्वारा यह वक्तव्य कहा गया था। अगला देखिए, गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 दिसंबर को गणित दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो श्रीनिवास रामानुजन की जन्मदिन पर गणित दिवस मनाते हैं। इस दिन श्रीनिवास रामानुजन जो बहुत बड़े गणितज्ञ रहे हैं भारत के, उनके जन्मदिन पर गणित दिवस मनाया जाता है और उनका जन्मदिन 22 दिसंबर को पड़ता है। अगला देखिए 74, गणित शिक्षण की सहायक दृष्टि सामग्री क्या होती है? किसकी मदद से गणित को पढ़ाया जा सकता है? तो ब्लैक बोर्ड हो गया, मॉडल हो गया, चार्ट हो गया, जियो बोर्ड हो गया, अबेकस हो गया, इसकी मदद से गणित को पढ़ाते हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल हो जाएंगे गणित शिक्षण की सहायक दृष्टि सामग्री के। प्रश्न नंबर 75 देखिए, गणित को रोचक, सुग्राही और सरल बनाने के लिए क्या आवश्यक है? तो इसके लिए प्रभावशाली मनोविज्ञान आवश्यक है। यानी कि जो इस चीज़ को पढ़ा रहा है वो एक तरह का कहते हैं मनोविज्ञान की तरह उसका माइंड होना चाहिए। वो तुरंत बच्चों को समझ ले कि ये बच्चों की, इस बच्चे की समझ में ये बात नहीं आई है, उसको आराम से और उदाहरण दे करके और समझाने का प्रयास करे। तो वो कौन कर सकता है? तो जो प्रभावशाली मनोविज्ञानी होगा वही इस काम को कर सकता है। तो ये गुण एक गणित के शिक्षक के अंदर होने चाहिए। अगला देखिए प्रश्न नंबर 76, सभी छात्रों को प्रथम 10 वर्ष तक गणित पढ़ाई जानी चाहिए, यह किसके द्वारा कहा गया था? तो ये कोठारी आयोग के द्वारा कहा गया था कि शुरुआत के 10 वर्ष गणित अवश्य पढ़ाइए प्रत्येक बच्चे को, जिससे उसकी काउंटिंग या फिर आपकी गणितीकरण जो है वो हो सके और गणित को आसानी से वे समझ सके, आगे कोई दिक्कत नहीं आए। कोठारी आयोग के द्वारा कहा गया था। प्रश्न नंबर 77 देखिए, मैथमेटिक्स समिति की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मैथमेटिक्स जो कमेटी थी इसकी स्थापना किसने की थी? तो प्रोफेसर BN प्रसाद के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। सीधा फैक्ट वाला ये प्रश्न है। प्रश्न नंबर 78 देखिए, रेखा गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है। मतलब रेखा गणित अगर आपको सिखाना है तो इसकी सबसे उपयुक्त विधि कौन सी होती है? तो ये आपकी आगमन विधि होती है। रेखा गणित सिखाने की सबसे उपयुक्त विधि आगमन होती है। प्रश्न नंबर 79 देखिए, कौन सी विधि में छात्र अधिक सक्रिय रहते हैं और उनके द्वारा नवीन तथ्यों की खोज की जाती है? तो ये आपकी प्रयोगशाला विधि है। प्रयोगशाला विधि में जो भी छात्र होते हैं उनका माइंड बहुत तेजी से काम करता है, नई नई चीज़ें खोजने की उनके अंदर आदत हो जाती है कि ये मतलब इस चीज़ को कैसे कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें प्रयोगशाला विधि के अंतर्गत आती हैं। प्रश्न नंबर 80 देखिए, 10 गीत का गणित ग्रंथ के लेखक कौन है? किसके द्वारा 10 गीत का जो ग्रंथ है गणित का वो लिखा गया था? तो आर्यभट्ट जी के द्वारा लिखा गया था। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 81 है, प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षा का क्या महत्व है? तो मानसिक रूप से तैयार करने के लिए प्राथमिक स्तर पर गणितीय शिक्षा दी जाती है। गणित के द्वारा बच्चों को माइंडली तैयार किया जाता है, माइंडली मजबूत बनाया जाता है, तो मानसिक रूप से तैयार करने के लिए गणित की शिक्षा दी जाती है। प्रश्न नंबर 82 देखिए, ऐसा वैज्ञानिक ज्ञान जो बिना गणित के आरंभ होता है झूठा है और दोषपूर्ण है, ये किसके द्वारा कहा गया था? तो एक कॉमेट महोदय ने कहा था कि भाई ऐसा कोई भी वैज्ञानिक ज्ञान हो जिसमें मैथ का यूज ना होता हो तो समझ लीजिए वो झूठा है, वो दोषपूर्ण है, ये कॉमेट महोदय के द्वारा कहा गया था। प्रश्न नंबर 83 देखिए, स्कूली शिक्षा में गणित का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? जो स्कूलों में शिक्षा दी जाती है गणित की, उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो बच्चों के विचार प्रक्रिया का गणितीकरण करना। बच्चे किस तरह से सीख रहे हैं, किस तरह से चीज़ों को यूज कर रहे हैं, उसका गणितीकरण करना, ये जो है मुख्य उद्देश्य होता है स्कूली शिक्षा में गणित का। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 84 है आपके सामने, गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्रदान करना है, किसके द्वारा कहा गया था? तो डटन महोदय ने यह कहा था कि गणित एक तरह की शक्ति है जो विद्यार्थियों को दी जाती है, केवल ज्ञान ही नहीं है बल्कि यह एक तरह की शक्ति है जिसकी मदद से बच्चे आगे की ओर बढ़ सकते हैं, डटन महोदय के द्वारा कहा गया था। 85 देखिए, गणित भौतिक विज्ञान का एक आवश्यक उपकरण है, यह किसने कहा था? तो बायलॉट ने कहा था कि गणित जो है वो भौतिक विज्ञान का आवश्यक उपकरण है। फिजिक्स को आप बिना गणित की मदद के नहीं पढ़ सकते हैं, तो फिजिक्स पढ़ने के लिए मैथ का होना आवश्यक है, यह बायलॉट महोदय के द्वारा कहा गया था। अगला प्रश्न 86, गणित सभी विषयों में श्रेष्ठ एवं उपयोगी है, यह किसने कहा था? तो प्लेटो महोदय ने कहा था भाई गणित जो है वो जितने भी विषय हैं उनमें सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे श्रेष्ठ है और सबसे ज़्यादा उपयोगी है। अगला देखिए प्रश्न नंबर 87 आपके सामने, गणित ऐसी भाषा है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत को समाहित किया है, यह किसने कहा था कि गणित में जो परमपिता परमेश्वर है, भगवान है, उन्होंने संपूर्ण जगत को समाहित कर दिया है, ये गैलीलियो महोदय के द्वारा कहा गया था। अगला देखिए 88, किसके अनुसार गणित सभ्यता का दर्पण है? तो हॉगबेन महोदय के अनुसार गणित जो है वो सभ्यता का दर्पण है। गणित मतलब कि गणित पढ़ने के लिए गणित जो पढ़ेगा उसको सभ्यता आराम से उसकी अच्छा सभ्य व्यक्ति होगा जो गणित पढ़ेगा, तो गणित सभ्यता का दर्पण है, हॉगबेन के द्वारा कहा गया था। अगला देखिए, NCF 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो बच्चों में चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण करना, ये मुख्य उद्देश्य है NCF 2005 के अनुसार। अगला देखिए, प्राथमिक कक्षाओं के लिए गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? तो प्राथमिक कक्षाओं के लिए खेल मनोरंजन जो विधि होती है वो सबसे उपयुक्त विधि होती है गणित सिखाने के लिए। प्राथमिक कक्षा का अर्थ है 1 से लेकर के 5 तक।
प्रश्न नंबर 91 देखिए, गणित की कक्षा में दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए कौन सा शिक्षण साधन प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है? तो जियोजेब्रा जो होता है उसको दृष्टिबाधितों के लिए यूज में नहीं लाया जा सकता है, क्योंकि यह एक चित्र प्रणाली होती है जो दृष्टिबाधित बच्चे देख नहीं पाएंगे तो वे समझ नहीं पाएंगे, तो जियोजेब्रा का यूज नहीं किया जाता है। अगला देखिए 92, गणितीय प्रश्नों को हल करने की क्षमता किस पर निर्भर नहीं करती है? तो जेंडर एवं जाति पर निर्भर नहीं करती है। इसीलिए हमने आपको बार बार कहा है कि भाई चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, गणित सीख सकता है, चाहे वो छोटी जाति का हो या फिर बड़ी जाति का हो, गणित का जाति और जेंडर से कोई लेना देना नहीं है। जैसा कि आजकल चलता है, देखो आप अगर लड़के हैं तो आप मैथ लेंगी इंजीनियर बनेंगे, आप लड़की हैं तो बायोलॉजी लेंगी डॉक्टर बनेंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जरूरी नहीं है कि किसी लड़के का मैथ बहुत अच्छा हो, हो सकता है उसकी बायोलॉजी अच्छी हो, और ज़रूरी नहीं है कि किसी लड़की की बायोलॉजी बहुत अच्छी हो, हो सकता है उसका मैथ अच्छा हो। तो ये जो मैथ है वो जेंडर एवं जाति पर निर्भर नहीं करता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 93 देखिए, गणित कक्षा में geo board, dot grid, cutout, tangram का उपयोग करके कौन सी अवधारणा विकसित की जाती है? तो आकृति की अवधारणा जो है वो समझाने के लिए इन सारी चीज़ों का यूज होता है। जियो बोर्ड का, डॉट ग्रिड का, कटआउट लेकर के आते हैं, भाई देखो ये आकृति ऐसी है तो ये आपका सर्कल हो गया, ठीक है, ये आपका वर्ग हो गया, ये त्रिभुज होता है। तो ये कटआउट वगैरह लेकर के आना, ये आपकी आकृति के बारे में बताने के लिए इसका यूज किया जाता है। इन सारी शिक्षण उपकरण का, TLM का यूज किया जाता है। 94 देखिए, बच्चों को किसी स्थान, दिशा का वर्णन या चित्र बनाने के बारे में सीखने के लिए उपयोग में लाई जाने वाली गणितीय अवधारणा को क्या कहते हैं? कल CDP में भी ये प्रश्न आया था कि ऐसी कौन सी मतलब कि बुद्धि है जिसके द्वारा बच्चे किसी भी स्थान को ध्यान रखते हैं, चित्र बना सकते हैं, पेंटर हो सकते हैं, तो कौन सी बुद्धि होनी चाहिए? वही प्रश्न यहाँ पर आपका गणित पेडागॉजी में आ गया है कि किस तरह की बुद्धि होनी चाहिए। तो ये आपका स्थानिक, वहाँ पर स्थानिक बुद्धि होती है, यहाँ पर स्थानिक संबंध का ज्ञान हो जाएगा। ठीक है, किसी दिशा का वर्णन, किसी चित्र का वर्णन, ये सारी चीज़ें स्थानिक ज्ञान के अंतर्गत आ जाती हैं। अगला देखिए 95, किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना किस मूल्य से संबंधित है? तो यह बौद्धिक मूल्य से संबंधित है। किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना, अगर आप किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा कर रहे हैं तो वो बौद्धिक मूल्यों पर आधारित होता है। प्रश्न नंबर 96 देखिए, कौन सा प्राथमिक गणित पाठचर्या का भाग नहीं है? प्राथमिक गणित में कौन सी चीज़ें नहीं पढ़ाई जाती हैं? तो कक्षा 1 से लेकर के 5 तक में ये प्रायिकता नहीं पढ़ाई जाती है, कक्षा 6 के बाद में प्रायिकता स्टार्ट होती है। तो प्रायिकता जो है वो प्राथमिक गणित पाठचर्या का भाग नहीं होता है। प्राथमिक गणित पाठचर्या में आपका अंक गणित पढ़ाया जाता है, सिंपल लेवल के जो प्रश्न होते हैं, ठीक है, थोड़ा बहुत ये त्रिभुज और सर्कल वगैरह का ज्ञान दिया जाता है, थोड़ा बहुत रेखा गणित का ज्ञान दिया जाता है, लेकिन प्रायिकता वगैरह इसमें नहीं पढ़ाया जाता है। 97 देखिए, स्कूल में सीखी जाने वाली गणित की भाषा को दैनिक जीवन की भाषा से जोड़ा जाना चाहिए, क्यों?
तो जो भी स्कूल में आप सीख रहे हैं उसको दैनिक वातावरण से जोड़ा जाना चाहिए। क्यों जोड़ा जाना चाहिए? देखिए, तो यह विषय की गहरी समझ को विकसित करता है। यानी बच्चों से कहिए, बच्चों आज अपने आप पापा के साथ में जाएंगे, पापा जहाँ पर सामान लेने जाएंगे, दुकान पर जाएंगे, तो आप लोग चीज़ों को समझेंगे कि कितनी चीज़ कितने रुपए की दे रहे हैं, फिर आप ही कैलकुलेशन करके बताएंगे। तो ये क्यों कहा जाता है? जिससे कि बच्चों में इस विषय के बारे में गहरी समझ विकसित हो सके। 98 देखिए, बच्चों को गणित पढ़ाने से क्या होता है? तो उनकी आलोचनात्मक सोच में वृद्धि होती है, सोचने की क्षमता में उनकी वृद्धि होती है, जो आपका एनालिटिकल जो थिंकिंग होती है, लॉजिकल जो थिंकिंग होती है, उसमें वृद्धि होती है बच्चों को गणित पढ़ाने से। अगला देखिए 99, अधिगमकर्ताओं में समस्या समाधान कौशल का प्रोत्साहन करने के लिए किस तरह के अवसर दिए जाने चाहिए? तो उनको अन्वेषण द्वारा संप्रत्यों की खोज बोलना चाहिए कि आप जो है यहाँ पर प्रयोग करेंगे, अन्वेषण करेंगे, किसी चीज़ की खोज करेंगे। अगर उनमें समस्या समाधान कौशल को बढ़ाना चाहते हैं कि वो प्रॉब्लम जो भी आए उसको तुरंत सॉल्व कर लें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप उनको अन्वेषण के द्वारा, खोज के द्वारा संप्रत्यों की खोज करना, उनको चीज़ें समझाएँ कि आप ये करके लाइए, इसको करके लाइए। अगर हम 2 + 2 को जोड़ते हैं तो 4 होता है, हम 2 का स्क्वायर करेंगे तो भी 4 होगा, तो ऐसा क्यों होता है? ये सारी चीज़ें आप खोज करके ले आइए। तो इसके बारे में तो उनसे क्या होगा कि समस्या समाधान कौशल में वृद्धि होगी बच्चों के। अगला देखिए 100 नंबर का प्रश्न है आपके सामने, गणित बच्चों के मन में तर्क करने की आदत बसाने का तरीका है, या किसके द्वारा कहा गया था? तो लॉक महोदय ने कहा था कि गणित जो है वो बच्चों के मन में तर्क करता है, क्वेश्चनों को पैदा करता है, और यह उन एक तरह की आदत बन जाए, ये हमें प्रयास करना चाहिए। ये किसने कहा था? लॉक महोदय के द्वारा कहा गया था। प्रश्न नंबर 101 आपके सामने है, जो कि यहाँ का आखिरी प्रश्न हो जाएगा इस सीरीज का। तो पाठचर्या लचीलेपन की अवधारणा को किनके लाभ के लिए पेश किया गया है? तो जो लचीलापन होता है वो दिव्यांग बच्चों के लिए यूज किया गया है। पाठचर्या में लचीलापन, थोड़ा सा वहाँ पर जैसे कोई चीज़ दिक्कत कर रही है तो बच्चों को अच्छे से समझाइए, तो ये दिव्यांग बच्चों के लिए किया जाता है। तो ये आपके 101 प्रश्न हमने गणित पेडागोजी के करवा दिए हैं, आप इन्हीं को कवर करके जाइए आराम से। गणित पेडागोजी में अगर 10 प्रश्न आते हैं तो आराम से 8-9 प्रश्न आप बना जाएंगे। ये 101 प्रश्न आप जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा इससे पहले हम बाल विकास सीडीपी की वीडियो डाल चुके हैं। अभी कल भी सीडीपी की वीडियो डाली थी, 4 वीडियो सीडीपी की हो गई हैं, 4 वीडियो ईवीएस की हो गई हैं, 2 वीडियो मैथ की हो गई हैं। अब नेक्स्ट वीडियो जो है वो आपकी ईवीएस की आने वाली है, कुछ ही देर में ईवीएस की नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी, तो आप उसको भी देखिएगा। देखिए इस वीडियो सीरीज में हम क्या कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न पूछे गए हैं, चाहे वो आपके MPTET varg 3 के हों, वर्ग 2 के हों, वर्ग 1 के हों, इसके अलावा सीटेट में जो प्रश्न पूछे गए हैं, इसके अलावा रीट में जो पूछे हैं, बीपीएससी टीआरई हुआ है अभी, उसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं, सभी प्रश्नों को हम कवर कर रहे हैं, जिससे कितने भी कठिन प्रश्न आए लेकिन आपको कोई परेशानी नहीं हो और आप आराम से इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएं। 90 नंबर आपके बड़े आराम से आ जाएंगे अगर आप इस PYQ series को ही कवर करते रहेंगे तो, ठीक है।
तो ये आपका बाल विकास की वीडियो अपलोड कर रखी है और EVS की भी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, तो आप लोग ये सारी वीडियो देख लेना, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जो कि आपकी EVS की आने वाली है, थोड़ी ही देर में वो वीडियो हम अपलोड कर देंगे, ठीक है। और अगर बीच में हम अतिथि शिक्षकों से संबंधित कोई जानकारी देते हैं तो आप लोग परेशान मत हुआ कीजिए, आपकी क्लासेज निरंतर चलती रहेंगी और अगर कोई इंपॉर्टेंट जानकारी होगी तो वो भी हम यहाँ पर अपलोड करते रहेंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई है, success junction live के नाम से Telegram चैनल है, उसको ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, बहुत सारे किताबें वगैरह जो हैं वर्ग 2 वर्ग 3 के लिए वहाँ पर PDF form में अवेलेबल है, आप लोग जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।